Hello everyone, welcome to my YouTube channel Special Academy. आप सभी का हमारे इस चैनल पर स्वागत है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हम एच पी जी के यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, जो कि आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का पहला प्रश्न। तो देखिए, पहला प्रश्न है यहाँ पर, भोरंज तहसील किस जिले में स्थित है? तो देखिए, ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं हमीरपुर, कुल्लू, बिलासपुर या फिर कांगड़ा। और पिछली वीडियो में हमने ये क्वेश्चन बहुत बार डिस्कस किया हुआ है कि भोरंज तहसील किस जिले में है, तो ये है हमीरपुर में। ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा। और हमीरपुर में कितनी तहसीलें आती हैं, तो पाँच आती हैं। और आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि वो तीनों, वो पांच कौन कौन सी हैं। हमने बहुत बार ये वीडियो, ये क्वेश्चन जो है तो डिस्कस किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, भटियात तहसील किस जिले में स्थित है? तो देखिए, ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं ऊना, शिमला, चंबा या फिर कांगड़ा। तो देखिए, हमने ये वाला क्वेश्चन भी बहुत बार डिस्कस किया हुआ है कि जो भटियात तहसील है वो किस जिले में है, तो देखिए चंबा में ये स्थित है भटियात। और इसमें भी बहुत सारी तहसीलें आती हैं। पिछली वीडियो में हमने ये डिस्कस किया हुआ है, जैसे सात इसमें तहसीलें हैं, उप तहसीलें भी सात हैं इसमें। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश सरकार का ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट क्या है? तो देखिए, ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट क्या है, तो ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं। और इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा पर्यावरण शिक्षा का प्रसार। ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, पिन पार्वती दर्रा किसे जोड़ता है? तो देखिए किसे जोड़ता है, तो ऑप्शन यहाँ पर है। और इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा कुल्लू और स्पीति को पिन पार्वती दर्रा जोड़ता है। ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा करने वाला क्षेत्र कौन सा है? तो सबसे अधिक वर्षा करने वाला क्षेत्र कौन सा है? तो देखिए डलहौजी, मनाली, केलांग या फिर धर्मशाला। तो ऑप्शन यहाँ पर डी सही हो जाएगा, धर्मशाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, किस जिले में रामशहर तथा कृष्णगढ़ उप तहसीलें हैं? तो देखिए इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी, सोलन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास,
किस जिले में सिलाई तहसील है? तो देखिए ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, सिरमौर, बिलासपुर, शिमला या फिर सोलन। तो किस जिले में सिलाई तहसील है? तो सिरमौर में ये सिलाई तहसील है। नेक्स्ट है, किस जिले में देदाहू तथा कमराऊ उप तहसीलें हैं? देदाहू और कमराऊ ये जो तहसीलें हैं ये हैं सिरमौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, किसके मध्य चौबिया यात्रा मार्ग स्थित है? तो चौबिया यात्रा जो मार्ग है वो कहाँ पर है? तो लाहौल और भरमौर के बीच में, चंबा और लाहौल के बीच में। नेक्स्ट है, किसके मध्य जलसू पद यात्रा मार्ग है? तो जलसू पद यात्रा मार्ग है कांगड़ा और भरमौर के मध्य। नेक्स्ट है हमारे पास, किसके मध्य जलौरी पद यात्रा स्थित है? जलौरी पद यात्रा कांगड़ा और भरमौर के बीच में, अभी अभी हमने ये पढ़ा। नेक्स्ट है, हिमाचल की स्थानीय भाषा में हिमनद को क्या कहते हैं? तो हिमनद को क्या कहते हैं? तो ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाएगा, शिगड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, रावी नदी के उद्गम स्थान का क्या नाम है? तो देखिए रावी नदी का जो उद्गम स्थान है उसको कहते हैं बड़ा भंगाल। ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस नदी की सहायक व गौण नदी विनवा है? तो विनवा किसकी सहायक नदी है? तो ब्यास की। ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, कहाँ से सतलुज नदी का उद्गम होता है? तो देखिए ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, मानसरोवर, किब्बर, कैलाश या फिर रोहतांग। तो सतलुज नदी का उदय कहाँ से होता है? तो ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा, मानसरोवर झील से। नेक्स्ट है, किस जिले में कुमारवाह झील है? तो देखिए कुमारवाह झील कहाँ पर है? तो मंडी में है, ऊना में, सोलन में या फिर सिरमौर में। तो किस जिले में है? तो मंडी में कुमारवाह झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश की उत्तराखंड की पूर्वी सीमा कौन बनाती है? तो कौन सी नदी बनाती है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, यमुना, रावी, पार्वती या फिर सतलुज। तो देखिए उत्तराखंड की पूर्वी सीमा कौन सी नदी बनाती है? तो यमुना। ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, यमुना नदी का पौराणिक संबंध किससे जोड़ा जाता है? जो यमुना नदी है उसका जो पौराणिक संबंध है वो जोड़ा जाता है सूर्य से। ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा जिले से किसका संबंध नहीं है? तो देखिए चंबा जिले से किसका किसका जो है तो संबंध नहीं है, तो रेणुका का। बाकी लामा, खजियार और गड़ासरू इन सब का संबंध जो है तो चंबा से है। नेक्स्ट है, झील एवं ऊंचाई में कौन सा जोड़ा गलत है? तो कौन सा जोड़ा गलत है? तो डल जो है यहाँ पर इसका जो दिया गया है मीटर में ऊंचाई वगैरह या गहराई, तो ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, हिमाचल प्रदेश की पूर्वीय नदी कौन सी है? तो देखिए पूर्वीय नदी कौन सी है? तो ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा, यमुना। किस जिले में महाकाली झील है? तो देखिए चंबा में महाकाली झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क समशीतोष्ण क्षेत्र में कौन से दो जिले आते हैं? तो शुष्क समशीतोष्ण क्षेत्र में जो है तो लाहौल और कुल्लू जिला आता है। नेक्स्ट है, किस क्षेत्र में जास्कर शिखा स्थित है? तो जास्कर शिखा कहाँ पर स्थित है? तो उच्चतर हिमालय में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल का सबसे छोटा जिला क्षेत्रफल के आधार पर कौन सा है? तो देखिए क्षेत्रफल के आधार पर कौन सा जिला सबसे छोटा है? तो हमीरपुर। ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, बसोदन दर्रा किस जिले में स्थित है? तो जो बसोदन दर्रा है वो है चंबा में। नेक्स्ट है, हामती नामक जोत हिमाचल के किस जिले से संबंधित है? तो हामती नामक जो जोत है वो कहाँ से संबंधित है? तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा, चंबा, कुल्लू और स्पीति से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके बीच हमटा पद यात्रा मार्ग है? तो हमटा पद यात्रा मार्ग किसके बीच में है? तो कुल्लू और स्पीति के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थान पर पीन नदी के साथ स्पीति व चू नदी मिलती है? तो कौन सा स्थान है? तो वो है डंखर। नेक्स्ट है, हरियाणा हिमाचल की कौन सी दिशा में स्थित है? तो देखिए हरियाणा हिमाचल की कौन सी दिशा में स्थित है? तो ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाएगा, दक्षिण में। तो ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.